मिबाद छेतर में बनाई जा रही जंगल सफारी को लिकर मिबाद पहुंचे हर्यना के मख्य मंतरी मनोहलाल खटा निकाहा है कि जंगल सफारी की बात जहां तक है उसके लिए जमीन का मामला किलियर हो चुका है एनोसी हो चुकी है प्रधान मंतरी नरंदर मोदी से भी मलाकात क की उनसे सलन्यास के लिए समय मंगा है जब इस समय मिलेगा तो इसका जल्दी ही सलन्यास किया जाएगा बड़ा काम है 10,000 एकड के अंदर जंगल सफारी बन रही है सी यम बोले की पूरे विष्व की सबसे बड़ी जंगल सफारी बनेगी अभी तक 8,000 एकड की दच्छन पसू पक्षी हैं सभी की विस्ता की जाएगी ट्यूरिस्ट भी उनको देखने के लिए आएं इसलिए ये बड़ा बहुत बड़ा प्रोजेक्ट पनेगा नगर परीशत नुह के छै पारसदों के सामोहे की स्तिपे पर कहा है कि मैं इन लोगों को जानता हूं मैं सिफारिस करत हूं कि उन सभी पारसदों का इस्तिपाद चल्द से चल्द स्विकार किया जाए शीयम ने कहा है कि रेल तथा यूनिवर्सिटी मांगे नहीं हैं प्रोजेक्ट हैं इन पर लगातार आगे बढ़ रहे हैं हर्याना के मुक्यमंत्री मनोहलाल ने कहा है कि काफी दिनों बात न 2741 करोड रुपे की रासी खर्च होगी मुक्यमंत्री मनोहलाल ने कहा है ये बड़ा कारेक्रम था उसके बाद भीड को संबोदित किया जनता में काफी उसाहा था पहली बार देखा कि भाजपा के प्रती कितना लगाव लोगों का उमड रहा है इसे सिद होता है कि पिछले नगर परिशत नगर पाली का पंचायत समीती पारसा चिला परिशत चुनाव में कमल के निशान पर चुनाव जीते शीम ने कहा है कि धीरे धीरे विधान सबा के चुनाव में भी सफलता मिले इसके नाते से जनता का मूर दिख रहा है उन्होंने कहा है कि नुहुचिला स्वे इत्यादे विश्यों पर विश्तार पूर्वक चर्चा हुई है इंफ्राइस्टेक्चर को लेकर के यहां के लोग काफी प्रसन है दिली मुंबई एक्सपैस वे इसका लाब लोगों को मिल रहा है आने वाले समय में यहां ओध्योक आएंगे और रोजकार मिलेगा उसी को लेकर एक बैठक आला अधिकारियों के साथ हुई है काफी पैरामिटर्स सही हुए हैं जो छोटी मोटी कमिया हैं उनको दूर किया जाएगा आप देखरें नुह मिवास से लियाकत अलीक रिपोर्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीचिएगा और रोजाना देखते रहिएगा जिले की तमाम छोटी बड़ी ख़बरें मित्रो नुह जिले में आप सब लोगों का अभिनिंदम बहुत दिनों के बाद जिया जिले में मेरा आना हुआ मुक्षे रूप से एक करकरम जो फ्रोजब जिरका में था और उसमें एक सामुए चिलानास उद्धान तीन सो कि इसने प्रजट्ट ते तीन सो सर्षट्ट 347 347 प्रोजेक्ट कुल थे अरेना के जिनका शिलानास और उद्धान हुआ कुल उसकी जो कॉस्ट 2741 क्रोड रुपया यहां से किया गया बड़ा करकम था देश व्यापी था और बाद में फिर मेवात के नाते से जो प्रोजेक्ट्ट यहां गाटन शिलानास करने थे वो भी किये जिन्ता को सभूतित किया मुझे खुशी है कि जन्ता में उत्सा बहुत था पहली बार में ने देखा कि भार्ते जिन्ता पार्टी के प्रति इतना लगाव उनका बढ़ रहा है अब वो इससे भी सिद्ध होता है कि पिछले स्थ अगर परेशिदों में हमारे बहुत लोग आये पंचेयत समीति पारश्क बहुत आए जिला परिश्दित को क्ल लाकर के भार्ते जिता पार्टी कमल के निशान में पर ही हम लोगों ने उसकर अपना एक में प्रकारत से वर्सवप्ना म सभूनत ओन अज़धा है है हमारी यहां जला प्रशित की काई बन गई है अब भी तेरे आगे विदान सबाव में भी हमें यहां सबलता मिले इस नाते से लोगां मूरत बिखरा है साथ ही क्योंकि नू जला एस्पिरेशनल डिस्टिक है तो यहां बहुत से सब्सक्राइब करके साल में एक मीटिंग में करने आता हूं आज उस घृट के सारे काम ऐग्रिकल्चर के नाते से इस सब विश्व के वारा चत्चा हुई इंफ्रासेक्टर भी इंफ्रासेक्टर को ले करके यहां के लोग बहुत प्संद हैं खास करके यह जो दिल्ली मुंबई का जो एक्स्प्रेस वे इसका लाम मिला है यहां बहुत लोगों में पसंदता है इसके काड़ से यहां उन्द्योग भी आये कि लोगों को रज़गार भी मिलेगा इन सब चीजों को लेकर और आज ए इन सब बातों को लेके खुशी है जंगल सफारी की जहां तक बात है इसमें जमीन जो है प्राया प्राया वो सब क्लियर हो गई है अनुर्सी सब की हो गए है मैं अभी प्रधार मंतरी जी को मिलके आया हूँ उन समय मांगा है इस जंगल सफारी का चिला नयास आगे आने वा नहींड हमना कि की अंदर है और हो मैं समझता हूं पूर्व की सबसे बड़ी जंडल से बनेंगी अभी तक 8000 जंगल सफ़ारी तो है परक्रिका गैर दसड़ एकड़ कि कहीं नहीं नहीं है इस परकार 완 sorting・ds. भरी में देश और दुनिया के जितने भी ऐसे जानवर हैं प्रक्षी हैं प्रशू हैं सब के अलग अलग परकार से उनके विवस्ता की जाएगी ताकि वो आएं और लोग टुरिस्ट भी आँ देखने के लिए आएं तो एक ऐसा बहुत बुरा फुज़क लिए बनेगा मैं अच्छी प्रकार से जानता हूं लोगों को और मैं स्पारिश करता हूं कि उन्चे के पार्शदों का सीवात रूंच सिकार किया जाएं